Jio air fiber क्यों नहीं खरीदना चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको रीजन देने वाला हूं। और अगर आप लोग कंफ्यूज है कि jio airfiber खरीदूं या jio Fiber खरीदूं, तो इस वीडियो की मदद से आपको सारी क्लियरिटी भी मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रज पटेल है, आप लोग देख रहे हैं techy vraj यूट्यूब चैनल। बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं fiber connection plan के बारे में। देखिए, दो प्रकार के fiber connection plan होते हैं, एक optical fiber connection plan होता है और एक airfiber connection plan होता है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि airfiber connection plan क्या है और उसके बाद बात करते हैं optical fiber connection plan क्या है। देखिए, airfiber connection plan क्या है, बेसिकली एक डिवाइस होता है जो कि आपकी छत पे लगता है, कहीं पे भी ऊपर ऊपरी हिस्से पे लगता है घर के, जहां से अपने नजदीकी टावर से नेटवर्क ड्रॉ डाउन होता है और फिर वो नेटवर्क से अपने एक राउटर के थ्रू पूरे घर में अपने वाईफाई की मदद से वो इंटरनेट यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली एक हॉटस्पॉट डिवाइस है जो कि आपकी छत पे लगाया जाएगा, जो कि नजदीकी टावर से वो एक इंटरनेट ड्रॉ डाउन करेगा, जो कि आपका internet service provider, for example Jio है, एयरटेल है, वो आपको प्रोवाइड करेगा। और वहीं पे optical fiber connection plan क्या होता है, optical fiber connection plan वो होता है जहां पे आपके वायर के थ्रू इंटरनेट आता है, जो कि आपके इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आपको प्रोवाइड करते हैं। बेसिकली ये वायर्स की डीपीज लगी होती है आपकी सोसाइटी में, आपके आसपास के एरियाज में, और वहां से अपने को नेटवर्क मिलता है वायर के थ्रू, इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू। देखिए, fiber connection plan जो optical fiber connection plan है वो बेसिकली हायर बैंडविड्थ वाला, फास्टर स्पीड होती है, उसमें लेस पिंग होती है, नो मतलब जो डीएलएस के इश्यू होते हैं वो भी नहीं होते हैं, और उसमें आपको कोई भी प्रकार के नेटवर्क और सैटेलाइट इश्यू भी देखने को नहीं मिलेगी। और airfiber connection plan में आपको क्या देखने को मिलेगा, airfiber connection में आपको बेसिकली कभी आ, समझ लीजिए कि कोई भी आ, बारिश आ जाती है, कभी भी मौसम बिगड़ जाता है, तो बेसिकली आपके नेटवर्क्स में प्रॉब्लम हो सकती है airfiber connection plan में, क्योंकि आपके टावर और आपके हॉटस्पॉट डिवाइस के बीच में अगर कोई बाधाएं आ जाती है, कोई भी आ, अगर कोई भी प्रकार का ट्री है, कुछ भी है, कोई भी किसी का घर आता है, तो भी आपको वो बहुत ही प्रॉब्लम कर सकता है और आपकी इंटरनेट स्पीड पे बहुत ही ज्यादा असर दे सकता है। मतलब कि वो बेसिकली एयर के थ्रू आपको इंटरनेट ट्रांसफर होगा, जो कि हॉटस्पॉट डिवाइस आपका कैप्चर करेगा और फिर वो राउटर की मदद से अपने यूज करेंगे airfiber में। बट उसी की जगह पे optical fiber connection में अपने को कंप्लीटली एकदम फास्ट और रिलायबल इंटरनेट प्रोवाइड होगा, जो कि अपने इजीली यूज कर सकते हैं as compare to the air fibre plan. ठीक है, अभी airfiber प्लान किन लोगों के लिए है वो भी मैं आपको बताता हूँ, और किन लोगों को लेना चाहिए और किन लोगों को नहीं लेना चाहिए वो मैं आपको पहले बात कर देता हूँ। Why you should not buy air fibre connection plan. देखिए, क्यों आपको बाय नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आप चेक कीजिए कि आपके एरिया में fiber connection plan अवेलेबल है या नहीं है। देखिए, अगर fiber connection plan अवेलेबल नहीं है और air fibre connection plan available है तो आप airfiber connection plan की ओर जाइए। अगर fiber connection plan है तो आप fiber connection plan को ही परचेज कीजिए। देखिए, प्राइस में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा, प्राइस दोनों की सेम ही है, आसपास ही होती है, और fibre connection plan far better है airfiber प्लान से। ठीक है, सो अगर आपके एरिया में fiber connection plan है तो आपको airfiber connection plan खरीदने की कोई जरूरत नहीं है, उससे अच्छा आप अपने फोन का इंटरनेट यूज कीजिए। ठीक है, और अगर आपके एरिया में fiber connection plan नहीं है तो आपको airfiber connection plan लेना चाहिए। ठीक है, वो बेसिकली आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा।
उसके रीजंस क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए, airfiber connection plan क्यों लेना चाहिए? पहला तो आपको अनलिमिटेड इंटरनेट स्पीड देखने को मिलेगी, उसी के साथ में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स अपने को बहुत सारी और चीज़ें भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हो गए और बेसिकली एक डिश कनेक्शन हो गया जिसमें अपने को और local channels, local TV channels और अपने को एक सेटअप बॉक्स, वो सारा अभी एक्स्ट्रा सर्विस भी अपने को प्रोवाइड करते हैं fiber connection के प्लान के साथ में, ठीक है। सो आप अगर एक ऐसे एरिया में रहते हो, ऐसे विलेज एरिया में रहते हो जहाँ पे fiber connection plan अवेलेबल नहीं है और सिर्फ air fiber connection plan available है, आपके विलेज में एक टावर लगा हुआ है, सो आप लोगों को airfiber connection plan लेना चाहिए, ठीक है। देखिए, जो विलेज एरिया में रहते हैं, जो ऐसे एरियाज में रहते हैं जहाँ पे fiber connection plan नहीं है, वो लोग ले सकते हैं। बट ऐसे में भी एक कंडीशन है। कैसी कंडीशन है? अगर आपके घर के और टावर के बीच में कोई बाधाएं नहीं आ रही है, मतलब कि कोई भी, कोई भी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तो ही आप airfiber connection plan लीजिए। वरना क्या होगा कि बीच में अगर कोई पेड़ आ जाता है, कोई घर आ जाता है, तो उससे क्या होगा, आपकी इंटरनेट स्पीड में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ पड़ेगी। मिनिमम मतलब मैक्सिमम आपको एक दो एमबी की स्पीड आएगी, फिर बहुत सारी तकलीफ अलग से रहती है। अगर कुछ भी हवा ववा आ जाती है तो वो सारा अपना काम सिस्टम बिगाड़ देती है, ठीक है। सो आपको क्या करना है कि आपके और आपके घर के और आपके टावर के बीच में कोई कोई बाधाएं है नहीं है, नहीं है तो आप परचेस कर लीजिए fiber connection plan. अगर बहुत सारी बाधाएं हैं तो आप मत परचेस कीजिए, आप वेट कीजिए fibre connection, optical fibre connection plan के लिए, ठीक है। यही कहना चाहता हूँ आप लोगों को। और अगर आप लोगों को चेक करना है कि आपके एरिया में कौन सा कनेक्शन प्लान अवेलेबल है, सो आप बहुत सारे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं लोकल एरिया में भी, ऑफलाइन भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ऑनलाइन भी आप उनकी वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं। जैसे कि अपने jio में है अवेलेबल, अपने को सारे एरिया सब दिखा देते हैं, ठीक है। आप कस्टमर केयर पे भी डायरेक्ट बात कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि कौन से कनेक्शन आपके एरिया में अवेलेबल है और नहीं है, ठीक है। और अगर आप लोगों को डिटेल वीडियो चाहिए कि आपको कौन सा fiber connection plan कौन से एरिया में क्या कैसे लेना चाहिए, कौन सी कंपनी का लेना चाहिए, और अगर आपको उस पर वीडियो चाहिए so please do let me know in the comment box. बस इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।